और अब बाद 2023 के महाभारत की चुनावी साल में पार्टियां जोइन करना छोड़ना ये स्वभाविक है और ये जल भी राय सिलसिला जारी है ग्वालियर में बीजेपी के पूर्व संभागिया मेडिया प्रभारी सुबोध दूबे और किसाननेता सत्येंद्र सिंग गुर्जर ने पार्टि से इस्तीफा दे दिया सुबोध और सत्येंद्र दोनों ने बीजेपी पर नजर अंदाज किये जाने कारोप लगाया सुबोध ने कहा कि उन्होंने 20 साल तक भारतिय जनता पार्टी में सेवक की तरह काम किया लेकिन अब पार्टी में कुछ महत्वक आंक्षी नेताओं के आ जाने से उनके जैसे करमठ जमीनी कार्यकरताओं को नजर अंदाज किया जा रहा है सुबोध ने कहा कि उन्होंने अपनी पीड़ा पार्टी के बड़े नेताओं तक पहुँचाई लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही ऐसे में उन्होंने पार्टी छोड़ने का फैसला किया फिलाल वह किसी अन्य पार्टी में शामिल नहीं होंगे पार्टी पर नज़र अंदास करने का आरोप लगा रहे हैं और साथी ये भी स्पष्ट कर रहे हैं कि वे किसी अन्य पार्टी में शामिल नहीं होंगे सुबोद और सतेंद्र दोनों ने बीजे पी पर नज़र अंदास किया जाने का आरोप लगाया है अलाकि पार्टी नेताओं को मनाने के लिए लगी हुई है सुशील हमारे से होगी इस पक्त हमारे साथ हैं सुशील पार्टी लगातार प्यास कर रही है कि रूठों को मनाया जाए जो पार्टी में आना चाहते हैं वो यह आएं इस बीच नाराज देताओं कि ये बात सामने आना जाहिर करता है कि अभी कुछ और काम करना पड़ेगा बिल्कुल देखिए चुकि छुनावी साल है तो ऐसे में निश्चित तोर पर भारती जनता पार्टी के अंदर भी पुराने जो कारे करता है कई कारे करता हैं से जिनकी नाराज गिया है और एसी ही नाराज भी सामने आई जहां बीजेपी के पूरु संभागी मीडिया प्रभारी सुबोट दूबे और इनके साथ ही इनके एक और साथ ही बीजेपी की किसान मोर्चा के प्रदेश कारे समेटी के सदस्य सतेन सिंग गुजर ने आज एक प्रेस कॉंफरेंस कर सारवजनिक रूप से भारजयनता पार्टी से अपना इस्थिपा देने की बात कहिए साथ ही इनोंने कहा है कि ये लंबे समय से भारजयनता पार्टी के लिए काम कर रहे हैं लेकिन उनको चाहे नगरपाली का चुना हुए है उस दोरान भी नजर अंदास किया गया है अभी भी लगातार नजर अंदास किया जा रहा है तो अब इसमें भी प्रयास होगा कि इन दोनों जो कारे करता हैं पुराने कारे करता हैं लगब 20 साल से पार्टी के लिए काम कर रहे थे तो निश्ची तोर पर बाजपा के बड़े नेता इंसे बात करेंगे लेकिन कहीं ना कहीं तुनावी साल में इस तरह की जो इस्टेफी की खवरे आती है या इसकी पार देने वाले लोग सामने आती है तो इस टिकेट की भी इच्छा जताई है क्या तो इनके जो साथी है सतें इन्हों नगर पाली का नगर पंचायत और नगर निगम चुनाव के दौरान अपने और अपने सयोग्यों के लिए पार्शत के सीखिट मांगे थे उस दौरान भी कहा जाता है कि इनको और इनके साथियों को टिकेट में नहीं के बारते जंता पार्टी दावा करती है कि कहां टिकेट मिलेगा बहुत शुक्री आपका सुशील और बढ़ते आगे और रुख करेंगे अगली खबर का चुनावी साल में सियासत चरम पर है आरोप प्रत्यारोप जारी है और इन दौर में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने खुद को हटाने वाली खबरों पर बोलते हुए कहा कि प्रदेश बीजेपी में किसी को पता नहीं होता कि कब किसे क्या जिम्मेदारी मिल जाए कब कौन हट जाए दिगविजे सिंग के एमपी में दौरे को लेकर उन्होंने कहा कि वे तो चाहते हैं कि दिगविजे सिंग मध्यप्रदेश में ज्यादा से ज्यादा दौरा करें जिसका फायदा बीजेपी को मिलेगा बीजेपी अपने काम पर विश्वास करती है उन्होंने दिगविजे को मिस्टर बंटाधार बताया तो कमलनाथ को सबसे बड़ा कमीशन खोर बता दिया कॉंग्रेस सरकार में वल्लब भवन दलाली का अड़ा बन गया था को और कारेकर अगको जो पां दिया जाता है वो और हे चलained मुझे पता था है मुझे बनाया जा रहा है जब मुझे बनाया गया ने काम सुरू किया और अगर अघारे निर्ट्रत को और रूमें अच्छी वास है मैं दोशामानता हूं लेकिन भारती जनता पाटी मद्रपदेश विकास के मुद्धेपर विकास हमारा सबसे बड़ा बोड़ा है जूट चलकपट की राजनेती करने वालों से काम नहीं चालाएगा हम विकास के आधार पर जनता आप सवास करती है हम उसके आधार पर जाए तो हमारी सरकार ने राज़ी सरकार में काम की इन काम की ताकत के आधार पर जाएंगे हमें पिसी की चिंटा नहीं अगर कमीशन को कमीशन खोल को इड़कती समंध्य प्रदेश के अंदर आ रहा है गौरब जी तो स्रीमान कमलनाची है स्रीमान दिविजय सीन है मैं पूछने चाहता हूं बल्ला भवन को अट्टा दलाली का किसे ने बनाया था और भी सल ओन रिकॉर्ड पैसा किसके पास पकड अगया आपके सिप्रेस आला जो आपको देवर वो इलती देवी तुलसी वाई जानते हैं वो कहती है कि कौन पिगलानी और कौन क्या है को एक ही काम करता है कि बोड़ियां बरता बला भवन में लाओ डालो लाओ डालो ये दलाली का अड़्डा बनाने का काम कमलनाची आप उसके बारे में भारती लित्ता पाटी सरकार न छोड़ती है न छोड़ेगी और वीडी शर्मा की कमलनाच को कमीशन खोर बताने पर कौंग्रेस नेता जेपी धनोपिया ने पलटवार किया जेपी धनोपिया ने कहा कमीशन खोरी की जानकारी बीजेपी नेताओं को होगी जिन्होंने कमीशन लिया है वहीं कॉंग्रेस को डूबता जहाज बताने पर जेपी धनोपिया ने कहा कि बीजेपी की अब चला चली की बेला है चुनाव से पहले बीजेपी अब अपने नेताओं की नाराजगी को दूर करने की कोशिश में जुट गई है नाराज चल रहे नेताओं से पार्टी का वरिष्ट नेत्रत्व चर्चा करके समनवय बैठक कर रहा है और यहाँ पिछले दिनों कई नेताओं ने पार्टी लाइन में पार्टी लाइन से हटकर मीडिया में जो बयान दिये थे उसके बाद पार्टी को नुकसान हो रहा है बीजेपी प्रवक्ता नेहा बग्गा ने कहा कि पार्टी में हमेशा आपसी समनवय की बात होती है कोई नाराजगी जैसी कोई बात है नहीं कॉंग्रेस नेता का कहना है कि बीजेपी में गुट बाजी चरम पर है और लगातार बैठकें की जा रही है चिनाओ में डैमेज कंट्रोल काम नहीं आ रहा स्पष्ट है कि कुछ लोग तूलकिट एजिंडा चलाने का काम करते हैं जिस प्रकार से कॉंग्रेस इसमें माहिर है और सिर्फ टवल की सिती कॉंग्रेस के अंदर है आप देखिए कि अरुने आदब जी को शहीद करने के लिए बुंदेलकंट भेज दिया है जहां पर भारती जंता पार्टी के सरवादिक, विधायक भी हो और जहां से मंत्री भी आते हैं दूसरी तरफ दिग्वेजच सिंग जहां जहां जा रहे हैं वो टिकेट वितरन करके आ रहे हैं ऐसी चार सीटे तो सामने आ चुकी है, तो वहाँ पर पुन्य निल्टि के कारेकरम में टिकेट वितरन करके आ गए है राहुल गांधी जी से जब कमलनाज जी के मुख्यमंतरी होने का प्रोजेक्ट करने का स्प्रश्ण पूचा गया तो राहुल गांधी जवाब नहीं दे पाए तो यह स्पष्ट दिखा रहा है कि सिर्फ हुटबल किस ओर है और किस तरफ सामंज से काम चल रहा है सबसे पहले से बस्ट कहीं वार साबित हो चुकी है कि सिवराज भाजपा जा1 का नाराज भाजपा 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 तीन गुटों में काफी पहले से यह बढ़ चुकी वही कारण है की KPP य्यादा वे एक बार नहीं। बार बार सवाल खड़े करते हैं भाजपा के नेतित पर उसके संगटन पर, मतलब आप देखें वो जो तरह सिंदिया को मुर्ख तक बोल चुकी है, कहलास विजबरगी जी के बियान, दीपक जोसी जैसे नेता अजन के पिता ने इस पारटी को पोशित किया, वो पारटी को छ और नेता प्रतिपक्ष गोविन सिंग के मुख्यमंतरी फेस को लेकर दिये गए बयान पर, गुरे मंतरी नादुपता मिश्रन इतन्सकसा, उन्होंने कहा कि कमलनाथ खुद को भावी सियम कहते हैं और कोई नहीं कहता, ना उनकी सरकार आने वाली है, ना वे सियम बनने वाल दो दिन पहले बंद कमरे में कही थी, गोविन सिंग जी ने सार्व जी ग्रूप से कह दी, इतना सा इंतर है कि जो बात दिकवजे सिंग जी नहीं बोल पा रहे हैं, वो उनने गोविन सिंग जी से बुलवा दिये, ये उनकी गुटबा जी है, कमलनाथ जी को छोड़कर बाक कि उनने इसको विराम दे दिया, एक बहुत अनभवी नेता है गोविन सिंग जी, सबसे सीनियर कांग्रेस के विदायक है, संसदी ग्याता भी है, और इसलिए वो जानते हैं कि विदायक है। और अब देखिए एलेक्शन टॉप 10 वालियर में बीजेपी नेता सदस्य सतेंद्र गुर्जर ने दिया, इस्तीफा पार्टी पर नजरन्दास करने का लगाया रोब बीजेपी के प्रदेश अदेक्श वीडी शर्मा ने कमलाथ को बता कमिशन खोर दिख विजेश सिंग और के एमपी दोरे पर बोले, बीजेपी को मिलेगा फायदा कमलाथ को कमिशन खोर बताने बाले बयान पर कॉंग्रेस ने क्या प्रटबार, वीडी शर्मा पर जेपी धनोपिया का बयान कहा बीजेपी की है चला चली की बेला नेता प्रिटेपक्ष गोविन सिंग के वुके मंतरी फेस को लेकर दिये गए बयान पर नहुत्तम इश्रा का तंस कहा जो दिख विजे सिंग नहीं बोल पाए गोविन सिंग ने कह दिया आकाल लोग में सबतरिशियों की मूर्ती गिरने पर सियासत दिख बिजे सिंग ने कहा ठेकेदार की होनी चाहिए जाँच आकाल लोग को लेकर कॉंग्रेस के आरोपो पर नगरी प्रशासन मंतरी भुपेंदरु सिंग का बयान सरकार किसी भी तरह की जाच कराने को तैयार 36 गड़ में 24 साल में जनता के बीच नेता कॉर्बा में राजस समंतरी जैसिंग कर रहे दौरा अंभीकापूर में बीजे पीवा मोर्चा का प्रदर्शन कलेक्टर का रहले का किया घेरा च्रग्डलपूर में कॉंग्रेस का संभागे समेलन प्रदेश प्रभारी कुमारी चार्जासीम भुपेश बगे लहोंगे शामिल रिवा के पूर्वसांसद बुड़ा सेन पटेल वियारस में शामिल पार्टिय अदेश के सियार ने दिलाई सदसिता खबरों कसे सिला आगे भी जारी है वक्त एक बहुत शोड़ इसे ब्रेकाट जल लॉटते है